दोस्तों नमस्कार। I hope कि आप अपने एग्जाम की तैयारी बहुत ही डेडिकेशन से कर रहे होंगे और Steno Success Mantra की तरफ से आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं। आप अपना एग्जाम अच्छा दे के आएँ। और हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का जो एग्ज़ाम है वो कुछ ही दिनों में होने वाला है, तो हम उसके बारे में कुछ चर्चा करेंगे, थोड़ी सी बातचीत करेंगे कि आप अपना एग्ज़ाम अच्छा कैसे दे सकते हैं, क्या मिस्टेक है और कब आपका एग्ज़ाम होने वाला है और क्या-क्या चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है। तो इतने कम समय में अगर आपकी स्पीड कम है, एक्यूरेसी कम है, तो आपको हर एक चीज़ पे ध्यान देना पड़ेगा। तो इंस्ट्रक्शंस जो आई थी ग्रुप 58, 59 और 60 की, इसमें सबसे पहले आपको पता ही होगा कि जो आपकी डिक्टेशन है वो ढाई मिनट की है और ढाई मिनट की डिक्टेशन के लिए आपको टाइप करने के लिए 15 मिनट मिलने वाले हैं हिंदी वाले एग्जाम के लिए, और इंग्लिश वाले स्टेनोटाइपिस्ट के लिए आपको मिलेंगे साढ़े तेरह मिनट और सीनियर स्केल के लिए आपको मिलेंगे साढ़े बारह मिनट, जिसमें कि वर्ड उसके इंक्रीज हो जाएंगे, ढाई सौ वर्ड हो जाएंगे ढाई मिनट में हंड्रेड की स्पीड से। और स्टेनो, स्टेनोटाइपिस्ट बोथ इंग्लिश और हिंदी का जो एग्जाम होगा उसमें इंग्लिश के लिए आपको साढ़े तेरह मिनट और हिंदी के लिए आपको पंद्रह मिनट मिलने वाले हैं। और senior scale both English Hindi और junior scale both English Hindi में आपको साढ़े बारह मिनट इंग्लिश के लिए और साढ़े तेरह मिनट हिंदी के लिए मिलने वाले हैं। तो डिक्टेशन बहुत ज़्यादा लेंथी नहीं है, बस आपको यही ध्यान रखना है कि जब आप एग्ज़ाम देने जाएं तो स्पीकर पे जब भी आप, क्योंकि स्पीकर पे जब हम लिखते हैं तो एक चैलेंज क्या आता है कि इको जो स्पीकर की है वो थोड़ा सा हमें वर्ड को समझने में दिक्कत करती है। तो सबसे पहले तो प्रयास करें जितने भी दिन बचे आपके पास, या तो मोबाइल के स्पीकर से डिक्टेशन लिखें या फिर कोई स्पीकर आपके घर पे हो, आप ब्लूटूथ से उसको कनेक्ट कर पाएं तो आप उससे लिखें, यानी कि लीड से मत लिखें। और कोशिश करें कि आप जो मैनुअल डिक्टेशन है उसको कम से कम लिखें और जो स्पीकर की डिक्टेशन है उसको ज़्यादा से ज़्यादा लिखने का प्रयास करें। और ढाई मिनट की डिक्टेशन है तो आप कम से कम, कम से कम चार मिनट या पाँच मिनट, चाहे आप स्टेनोटाइपिस्ट इंग्लिश के लिए कर रहे हो, चाहे आप सीनियर स्केल के लिए कर रहे हो, तो ढाई मिनट की डिक्टेशन को कम से कम आप डबल कर लीजिए, पाँच मिनट की डिक्टेशन को कम से कम लिखिए और उसको कम से कम ट्रांसक्राइब करिए विद इन जो भी आपको टाइम लिमिट है आपके एग्जाम के हिसाब से उसको सेट करके उसके हिसाब से आप उसको ट्रांसक्राइब करें। टाइम ना कम लें ना ज़्यादा लें, कम भी ना लें, क्योंकि कई बार होता है कि हम मतलब पहले उठ जाते हैं एग्जाम, मतलब अपना जो हम तैयारी करते हैं उसमें एग्जाम में तो नहीं उठ पाएंगे। तो आप थोड़ा सा जब आपका पेशेंस लेवल उतना होगा कि जितने मिनट आपको ट्रांसक्रिप्शन करनी है, आप घर पे, क्लासरूम में, ऑनलाइन, ऑफलाइन जो भी कर रहे हैं, तो आप उतने ही मिनट लें ताकि आपको गलतियां सुधारने का ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिल सके। आप अपनी कॉपी से चेक करें, ग्रामेटिकली उसको चेक करें, हर चीज़ को अच्छे से आप चेक करके तभी उठें।
तो ये इंस्ट्रक्शंस हैं और आपको पता होगा कि जैसा कि स्पीकर पे डिक्टेशन होगी और सॉफ्टवेयर पे टाइपिंग होगी, आपको अपनी कॉपी पेन खुद लेके जाना है, वहाँ पे बुकलेट आपको वहाँ से मिलने वाली है। तो ये कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं नॉर्मल सी जो हमने पहले भी डिस्कस की थी। तो आज हम थोड़ा सा और इसके बारे में, इससे अगली जो चीज़ है उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो एग्ज़ाम आपका शुरू हो रहा है पाँच फरवरी से, स्टेनोटाइपिस्ट हिंदी से आपका शुरू होगा और इसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड शिफ्ट का टाइम दिया हुआ है आपको। अभी जो जगह है कहाँ आपका एग्जाम होगा वो रोल नंबर पे मेंशन होके आएगा। तो अभी आपको सिर्फ डेट पता है एग्जाम की कि पाँच तारीख छः और सात को स्टेनोटाइपिस्ट इंग्लिश का तीन शिफ्ट में, और उसके बाद senior scale English, junior scale English का आठ और नौ तारीख को तीन शिफ्ट में, और दस तारीख को स्टेनोटाइपिस्ट बोथ वाले का तीन शिफ्ट में। तो ये सभी एग्जाम तीन तीन शिफ्ट में होने वाले हैं ग्यारह फरवरी तक। ग्यारह फरवरी को लास्ट एग्जाम रहेगा सीनियर स्केल बोथ और जूनियर स्केल बोथ का। और डिटेल्ड इंस्ट्रक्शन पहले आ चुकी हैं, वो डिस्कस की जा चुकी हैं। और रोल नंबर जो है आपके वो आएंगे लगभग एक फरवरी को इसमें मेंशन किया हुआ है, तो आपके रोल नंबर तब आ जाएंगे। उसके बाद बात करें कि स्टेनोटाइपिस्ट के जो एग्जाम का सिलेबस है स्किल टेस्ट का, उसमें सीनियर स्केल में हंड्रेड वर्ड्स पर मिनट है। और एक बार बार डाउट आ रहा है स्टूडेंट्स को कि मिस्टेक्स कितनी परमिसिबल हैं, तो सीनियर स्केल में ध्यान रखिए कि चार परसेंट और बाकी सारे एग्जाम में आपके लिए आठ परसेंट परमिसिबल है क्वालिफाई करने के लिए। लेकिन ये मेरिट वाला आ, मतलब नहीं है आपके लिए कि आप सोचे कि इसमें मैं जितना अच्छा कर लूंगा मेरिट में उतना आगे आ जाऊंगा, ऐसा नहीं होने वाला, ना ही कोई इसकी कंबाइंड मेरिट बनने वाली है। मेरिट बनेगी इसके बाद वाले एग्जाम की। तो ये क्वालिफाइंग नेचर का है, बट इसको आप मेरिट की तरह ही लेके चलिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर एस्पायरेंट्स क्वालिफाई हो जाते हैं तो कहीं वहां पे कोई मतलब मल्टीप्लायर का कोई फार्मूला ना लागू हो जाए, तो आप इसको अच्छे से करके चलें। क्वालिफाइंग नेचर है तब भी आप अच्छे से इसको करें। बाकी चीज़ें इसमें मेंशन की गई हैं कि मिस्टेक्स का क्राइटेरिया दिया गया है, आपकी स्पीड का क्राइटेरिया दिया गया है कि अस्सी वर्ड्स कहाँ है, हंड्रेड वर्ड्स कहाँ है, हिंदी में सिक्सटी फोर कहाँ है और अस्सी कहाँ है हिंदी में, तो ये सारा क्राइटेरिया इसमें दिया हुआ है। उसके बाद बात करते हैं, हाँ उसके बाद है एक और एग्जाम आपका जो common written exam syllabus for stenotypist English, junior scale steno और सीनियर स्केल स्टेनो इंग्लिश। इसमें क्या रहने वाला है, इसमें आपका ट्वेंटी मार्क्स का general awareness, reasoning, mathematics, science, history including Haryana related history, current affair, literature, geography, civics, environment, culture etcetera, ये टोटल ट्वेंटी मार्क्स का है, यानी कि इसमें से कुछ भी आ सकता है ट्वेंटी मार्क्स का। उसके बाद दस नंबर का computer terminology, fundamentals, word software, Excel software और जो भी इसमें power point, internet, web browsing, communication, email, जो भी ये चीजें हैं ये आपको 10 मार्क्स की और 70% आपका आएगा पिटमैन शॉर्ट हैंड की बुक में से। तो अब आप अगर मेरिट बनाना चाहेंगे अपने एग्जाम की, अपने जो, जो जितने भी एग्जाम आप देने वाले हैं उसमें आप ये समझ लीजिए कि पहला ये जो 20 मार्क्स वाला है इसको आप कह सकते हैं कि this is out of syllabus. Out of syllabus means क्या होता है कि जिसका पता ही नहीं आपको कहाँ से आने वाला है, आपको बहुत तैयारी करनी पड़ेगी, बहुत सारी चीजों को पढ़ना पड़ेगा, तब जाके इस 20 में से आप कुछ मार्क्स अचीव कर पाएंगे। और ये जो 10 नंबर का कंप्यूटर टर्मिनोलॉजी या जो कंप्यूटर के बेसिक्स चीजें हैं, इसमें आप ज्यादा से ज्यादा नंबर ले सकते हैं। 10 नंबर में से इसमें से अगर आप अच्छे से पढ़ेंगे इसको तो 8-9 नंबर इसमें से आप ले सकते हैं। और उसके बाद है आपका जो सब्जेक्ट, खुद का सब्जेक्ट है जो कि शॉर्ट हैंड है पिटमैन, इसमें आप ज्यादा से ज्यादा मार्क्स गेन कर सकते हैं, जैसे आप कंप्यूटर में कर सकते हैं। हाँ, हो सकता है किसी की देखो जनरल अवेयरनेस अच्छी हो, रीजनिंग अच्छी हो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो नहीं अटेन कर सकता, लेकिन नॉर्मली क्या होता है कि शॉर्ट हैंड का एस्पायरेंट जो होता है वो स्किल टेस्ट में बहुत बहुत अच्छा करने के, मेहनत करने के चक्कर में, यानी कि ये कहें कि उसको समय ही नहीं मिल पाता ये रीजनिंग और मैथ और ये साइंस और ये सब चीजें करने का, तो कहीं ना कहीं लैकिंग हो ही जाती है। तो बहुत, बहुत ही कम स्टूडेंट ऐसे मिलेंगे जो कि दोनों चीजों में बहुत ही अच्छे होंगे, स्किल में भी और ये रीजनिंग और ये जीके वगैरह में भी। तो ये 20 नंबर का थोड़ा सा आपके लिए हो सकता है, किसी के लिए आसान हो, किसी के लिए टफ हो, बट चांसेस क्या है कि इस 80 में से नीचे वाले 80 मार्क्स में से आप ज्यादा से ज्यादा नंबर अचीव कर सकते हैं। तो subject related subject, subject related syllabus में क्या है, वेरियस ज्वाइनिंग कॉन्सोनेंट, ये सारा पिटमैन में से ही है। वॉवल्स एंड इट्स एप्लीकेशन जो कि ये बेसिक है उसका, उसके बाद पेयर ऑफ स्ट्रेट कॉन्सोनेंट ये भी बेसिक है, हैवी हाई हैवी लाइट कॉन्सोनेंट। और इसमें यहां तक अगर हम बात करें कहां तक, maintain the position of long short dot dash preceding following and यहां तक प्रीसीडिंग तक अगर हम देखें तो यहां तक जो है वो बिल्कुल मतलब चैप्टर शुरू होने से भी पहले की चीजें हैं। उसके बाद जब चैप्टर शुरू होंगे फिर उसमें इंटरवीनिंग वावल आएगा कि वावल अगर किसी स्ट्रोक और हुक के बीच में आ जाता है, और फिर उसके बाद लॉन्ग एंड शॉर्ट वावल, ये सारे डाइफन, लोगोग्राम, ग्रामोलोग, ये सारा पिटमैन का है। तो इसमें आप ज्यादा से ज्यादा नंबर अटेन कर सकते हैं। और ये वाला बैच कल से शुरू होने वाला है जिसमें कि आपको स्किल टेस्ट की ज्वाइनिंग बोनस के रूप में मिलने वाली है, जिन्होंने अभी तक रजिस्टर कर लिया है, और जो अभी भी आज के दिन रजिस्टर कर लेंगे कल मॉर्निंग से उनको जो स्किल टेस्ट की है उसकी डिक्टेशन मिलना शुरू हो जाएगी। और जैसे ही आपका एग्जाम होगा 10 या 11 तारीख को, जो स्किल टेस्ट खत्म हो जाएगा उसके बाद आपका ये 70 मार्क्स वाला इसकी तैयारी शुरू हो जाएगी। और जो भी स्टूडेंट इस बैच में एनरोल करना चाहते हैं उनके लिए एक अच्छी चीज ये है कि किसी भी कारण से अगर किसी का स्किल टेस्ट क्वालिफाई नहीं हो पाता है तो उसका रजिस्ट्रेशन विदाउट एनी डिडक्शन उसकी फीस टोटल वापस हो जाएगी। तो आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। आज का दिन आपके पास है और कल से जो है वो इसमें थोड़ा सा हाइक होगा, तो आप चेकआउट कर लीजिएगा जो भी डिटेल्स है इसके बारे में। So wish you all the best.